उसके नेताओं पर एक और साइड इफेक्ट हुआ है। हार तय देख कांग्रेस के नेता बौखला गए हैं। कांग्रेस के नेताओं ने सरकारी कर्मचारियों को, अधिकारियों को धमकाना शुरू कर दिया है। मैं एमपी के सरकारी कर्मचारी अधिकारी से कहूंगा कि कांग्रेस की धमकियों से डरने की जरूरत नहीं है। आप ईमानदारी से अपना काम करते रहें। एमपी में आज भी भाजपा है, 3 दिसंबर के नतीजों के बाद भी भाजपा सरकार ही है। कांग्रेस के धमकीबाज नेताओं की तो खुद उनका तो हाल ये है, धमकियां तो देते फिरते हैं, लेकिन उनकी खुद की कोई गारंटी नहीं है। इनके तो भ्रष्टाचार के पाप ही इतने हैं कि उनको चिंता रहती है। दो कांग्रेस वाले चर्चा कर रहे थे, वो कहते हैं यार इस चुनाव में लक काम करेगा कि नहीं करेगा, लक की चर्चा करते हैं। तो दूसरे कांग्रेस ने कहा अरे लक को मारी गोली, ये modi कहीं लॉकर खोल देगा ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे। आज ये सब जो चोराट कंपनियां हैं ना, उनको डर है कि modi कहीं लॉकर न खोल दे और हमारे लक को ही ताला न लगा दे। इसलिए कांग्रेस के इन भ्रष्ट नेताओं की धमकियों की परवाह मत कीजिए। मेरे परिवारजनों, 2014 में आपने मुझे देश की सेवा के लिए दिल्ली भेजा था। उसके बाद साल दर साल हर रोज कांग्रेस की नफरत दिनों दिन पारा चढ़ता ही जाता है। आपने देखा होगा पहले जो दो गाली देते थे वो 20 गाली दे रहे हैं, जो पहले 5 गाली देते थे वो आज modi को 50 गाली दे रहे हैं।
ये गालियां मैं खाता हूं आपके लिए, ये नफरत मैं झेलता हूं आपके लिए, क्योंकि आप सर उठा करके जिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़े, इसलिए गालियां modi खा रहा है, ये नफरत modi झेल रहा है। और ये modi को गालियां क्यों देते हैं, ये modi को नफरत क्यों करते हैं, ये modi को बदनाम क्यों करते हैं? क्योंकि modi ने इन लोगों के भ्रष्टाचार पर, बड़े-बड़े घोटालों पर रोक लगा दी, उनकी कटकी बंद हो गई, मलाई मिलती नहीं है। ये वो लोग हैं जिनके रहते उनके प्रधानमंत्री कहते थे कि दिल्ली से 100 पैसा निकलता है तो गांव में जाते जाते 15 पैसा हो जाता है। वो कौन सा पंजा था जो 100 रुपये को घिसता था और 15 पैसा हो जाता था? वो कौन सा पंजा ये रुपये मारता था? लेकिन भाजपा सरकार अगर आपके लिए 100 रुपये भेजती है तो पूरे के पूरे आपके बैंक खाते में जमा हो जाते हैं। आज 100% असली हकदार को मिलता है। हर लाभार्थी के फोन पर तुरंत मैसेज आ जाता है कि पैसा मिल गया, पक्के आवास का पैसा सीधे बैंक खाते में, पीएम किसान सम्मान निधि के तहत 12,000।
कुचीना बिना किचन अधूरा। Smart kitchen appliances from Kutchina.
Betul में pm modi की ललकार, बोले जहां कांग्रेस आई तबाही लाई, पंजा जानता है सिर छीनना, कहा modi की गारंटी मतलब गारंटी पूरी होने की गारंटी। प्रचार के महासमर में BJP के दिग्गज, जबलपुर में अमित शाह का तूफानी प्रचार, नरसिंहपुर में जेपी नड्डा भरेंगे हुंकार। रायपुर में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कांग्रेस पर साधा निशाना, कहा कांग्रेस सिर्फ झूठ बोलती है, खुद की गारंटी नहीं, झूठ का पुलिंदा लेकर घूम रहे हैं।
कांग्रेस के दिग्गजों ने प्रचार में झोंकी ताकत, भोपाल में कार्यकर्ताओं से मिले राहुल गांधी, विदिशा और टीकमगढ़ में जनसभा, मुरैना में कमलनाथ ने किया प्रचार। मंदसौर में सीएम शिवराज का कांग्रेस पर हमला, बोले हम डबल इंजन, कांग्रेस मनोरंजन, ये सिर्फ झूठ के इंजन। News18 पर कमलनाथ ने BJP पर धर्म की राजनीति करने का लगाया आरोप, बोले सबसे बड़ा बनवाया हनुमान जी का मंदिर, कहा मेरे मंदिर जाने से BJP के पेट में दर्द।
कुचीना बिना किचन अधूरा। Smart kitchen appliances from Kutchina.
और सीधा आपको ले चलते हैं बैतूल, जहां पर प्रधानमंत्री narendra modi इस चुनावी सभा को संबोधित कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं, ये सुनवाते हैं आपको।
अब सातवें आसमान पर उड़ रही है, हवा में उड़ रही है, उसे जमीन पर गरीब दिखाई देते ही नहीं है और न ही वो जमीनी सच्चाई जानते हैं। मैंने सुना कल एक महाज्ञानी कांग्रेस के कह रहे थे कि भारत के पास, यहां के सब लोगों के पास made in China mobile phone होता है। एक महाज्ञानी कांग्रेस के कह रहे थे कि आप सबके पास made in China mobile phone होता है। अरे मूर्खों के सरदार, किस दुनिया में रहते हैं ये लोग? कांग्रेस के नेताओं को अपने देश की उपलब्धियां न देखने की मानसिक बीमारी हो गई है। पता नहीं विदेश के वो कौन से चश्मे पहने हैं कि उनको देश की स्थिति का पता ही नहीं दिखता है। आज भारत दुनिया में सच्चाई क्या है? आज भारत दुनिया में मोबाइल फोन का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता है। जब कांग्रेस केंद्र सरकार में थी तो भारत में हर साल 20,000 करोड़ रुपए से भी कम के मोबाइल फोन बना करते थे। आज भारत में साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा के मोबाइल बना करते हैं। करीब करीब 1 लाख करोड़ रुपए का मोबाइल तो भारत दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करता है। चुनाव के समय जिन्हें मेक इन इंडिया की बात याद आती हो, वो स्वदेशी के महत्व को कभी समझ ही नहीं सकते।
आज पूरा देश लोकल के लिए वोकल हो रहा है। त्योहारों के अवसर पर भारत में बने उत्पाद, भारतीयों के बनाए उत्पाद खरीद रहा है। इस दिवाली तो रिकॉर्ड कर दिया है। जो इस विषय के जानकार लोग हैं, व्यापारी समूह के लोग हैं, उन्होंने कल स्टेटमेंट किया दिया है। उन्होंने कहा कि इस बार दिवाली में पौने चार लाख करोड़ रुपए की खरीदी देशवासियों ने की और देश में बनी चीजों की की। ये पैसा देशवासियों की जेब में गया। और कहते हैं पहले अगर इतना खर्चा होता था तो एक लाख करोड़, डेढ़ लाख करोड़ का माल तो बाहर का होता था, इस बार सारा माल हिंदुस्तान का खरीदा गया। लेकिन क्या कांग्रेस के किसी भी नेता ने, अब मुझे बताइए, भारत में बनी चीज बिकनी चाहिए, इससे आप सहमत है कि नहीं है? हमारे देश का माल ही बिकना चाहिए, सहमत है कि नहीं है? क्या कांग्रेस के लोगों को ये बोलने में क्यों शर्म आती है भाई? क्यों शर्म आती है? उनके पेट में क्या दर्द होता है? क्या उनका विदेशों से कोई ऐसी सांठगांठ है कि विदेश का माल ही लाना चाहिए? भाइयों बहनों, कांग्रेस ने एक बार भी लोकल के लिए वोकल होने की बात नहीं की है, बिल्कुल नहीं बोलते हैं। साथियों, जब से केंद्र में BJP की सरकार बनी है तब से आत्मनिर्भर भारत अभियान हर भारतीय का संकल्प बन चुका है। भाजपा सरकार बैतूल के गुड़ को one district one product programme के तहत बढ़ावा दे रही है। गुड़ क्लस्टर बनने से भी यहां अनेक नए रोजगार बनेंगे। बैतूल सहित MP के अनेक आदिवासी क्षेत्रों में फर्नीचर इंडस्ट्रीज के लिए बहुत संभावनाएं हैं। बैतूल जिले में वुडन क्लस्टर, फर्नीचर क्लस्टर भी विकसित किया जा रहा है। इससे सैकड़ों छोटे-छोटे उद्योग विकसित होंगे, हजारों नए।